आप सभी का एक बार फिर स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Sainik Samachar में। साथियों, आज इस वीडियो में हम डिसेबिलिटी पेंशन को कंप्लीटली समझेंगे। डिसेबिलिटी का मतलब है कि सेना में एनरोलमेंट के बाद आप ऑन ड्यूटी या ऑफ ड्यूटी किसी भी प्रकार की शारीरिक या मानसिक क्षति यानी डिजीज या इंजरी हो जाती है तो उसे हम डिसेबिलिटी कहते हैं। ये इंजरी या बीमारी एट्रीब्यूटेबल टू या एग्रीवेटेड बाय मिलिट्री सर्विस या नाना neither attributable nor aggravated by military service हो सकती है। साथियों, यदि कोई सैनिक सेना से डिसेबिलिटी यानी लो मेडिकल कैटेगरी में मिनिमम पेंशनेबल सर्विस जो कि 15 ईयर है वो कंप्लीट होने के बाद रिटायरमेंट, इनवैलिड आउट या प्रीमेच्योर रिटायरमेंट इन किसी भी तरीके से आउट होता है तो उसकी डिसेबिलिटी या तो एट्रीब्यूटेबल या फिर एग्रीवेटेड बाय मिलिट्री सर्विस हो तो उसे disability pension plus service element दोनों पेंशन मिलेगी। एक डिसेबिलिटी एलिमेंट होता है जो डिसेबल होने पर मिलता है और दूसरा मिनिमम पंद्रह साल सर्विस करने के बाद सर्विस एलिमेंट यानी सर्विस पेंशन लागू हो जाती है, तो दोनों प्रकार की पेंशन मिलती है। और पेंशनेबल सर्विस से पहले यानी 15 इयर्स कंप्लीट होने से पहले यदि कोई जवान सेना से किसी भी रीजन से आउट होता है तो उसको केवल डिसेबिलिटी पेंशन मिलेगी, सर्विस पेंशन नहीं मिलेगी। अब यदि कोई सैनिक पेंशनेबल सर्विस से पहले सेना से आउट होता है तो डिसेबिलिटी पेंशन प्राप्त करने की क्या-क्या कंडीशंस है उसके बारे में बात करते हैं। साथियों, 4 जनवरी 2019 से पहले नाना केस में इनवैलिड आउट हो चुके सैनिकों को minimum qualifying service 10 years complete होने पर ही डिसेबिलिटी पेंशन मिलती है। लेकिन अब 4 जनवरी 2019 के बाद इस नियम में बहुत बड़ा बदलाव हुआ है। अब मिनिमम 10 इयर्स क्वालिफाइंग सर्विस का क्लोज हटा दिया गया है तथा 10 साल से कम सर्विस वालों को भी नाना केस में डिसेबिलिटी पेंशन मिलेगी। लेकिन इसमें कंडीशन यह है कि उस सैनिक को कोई बॉडीली या मेंटल इन्फर्मिटी यानी शारीरिक या मानसिक दुर्बलता है तथा इनवैलिड आउट होने के समय मिलिट्री या सिविल एम्प्लॉयमेंट दोनों के लिए परमानेंटली अक्षम या इनकेपेबल डिक्लेयर किया गया हो। यानी इसका सीधा सीधा मतलब यह है कि सैनिक के सेना से इनवैलिड आउट के समय इनवैलिड मेडिकल बोर्ड जिसको आईएमबी बोलते हैं उसमें यह रिकमेंडेशन लिखी हुई होनी चाहिए कि he is unfit for civil और मिलिट्री एम्प्लॉयमेंट। यदि यह लिखा हुआ रहेगा तो उस सैनिक को Invalid Pension मिलेगी। साथियों, वीडियो कैसा लगा लाइक और शेयर जरूर करें और चैनल को यदि फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हम अब कंप्लीट पेंशन के ऊपर, डिसेबिलिटी पेंशन पर एक सीरीज लेके आएंगे, तो आगे भी इसी तरीके से वीडियो आते रहेंगे ताकि उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले।
साथियों, अगले वीडियो में हम समझेंगे कि डिसेबिलिटी परसेंटेज के आधार पर कितनी पेंशन मिलती है और यदि नहीं मिलेगी, आपको पेंशन नॉट रिकमेंड हो जाती है तो उसके लिए क्या स्टेप उठाना है। तो साथियों, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।